आज बनाएँगे यूपी का स्पेशल मटर का निमोना, जो दाल और सब्ज़ी दोनों का काम करता है और बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो यहाँ पे मैंने दो कप हरे मटर लिए हुए थे और लिया हुआ था हरी धनिया की पत्ती। हरी धनिया की पत्ती को अच्छे से वॉश कर लिया। इसके बाद आपको करना क्या है, सबसे पहले हरी धनिया की पत्ती को रफली चॉप कर लीजिए ताकि ग्राइंड करने में आसानी हो, बीच में खड़े खड़े इनके पीसेस ना आए। और तीन से चार चम्मच जो हरे मटर के दाने हैं, उनको एक मिक्सिंग बाउल में निकाल के एक साइड में करके रख देंगे। ये बाद में हमारी ग्रेवी में काम आएँगे। तो मैंने इन्हें एक साइड में करके रख दिया और बाकी जो हरे मटर के दाने हैं, उनको डाल देंगे मिक्सर जार में और कवर करके इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। इनका एक दरदरा पेस्ट आपको कुछ इस तरीके से रेडी कर लेना है। ज़्यादा फाइन पेस्ट रेडी मत कीजिएगा। अब इस पेस्ट को निकाल लेंगे एक मिक्सिंग बाउल में और ये देखिए मैंने इन्हें कितना दरदरा रखा है, ये मैंने आपको शो किया। अब चलिए कुछ बेसिक मसाले रेडी कर लेते हैं। तो बेसिक मसालों के लिए मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ का प्याज, जिसको मैंने पहले से ही पील करके रख दिया है। तो आधा प्याज ही यूज़ करेंगे और बाकी आधे प्याज को ग्रेवी में यूज़ कर लेंगे। प्याज को रफली चॉप करके मिक्सर जार में डाला और एक इंच से थोड़ा सा अधिक मैंने अदरक का टुकड़ा लिया हुआ था, इनको भी रफली चॉप करके मिक्सर जार में डाल देंगे। और ये ली थी मैंने दो हरी मिर्ची तो मिर्ची कम या ज़्यादा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद इसमें जाएगा, पहले मैं प्याज शो कर देती हूँ, मैंने इन्हें रफली चॉप करके एक साइड में करके रख दिया है। इसमें जाएगा आधा चम्मच जीरा, एक बड़ी इलायची, चार लौंग और आधा चम्मच काली मिर्च के दाने। तो काली मिर्च कम या ज़्यादा वो भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। और इसमें मैंने डाला आधा चम्मच धनिया पाउडर, मेरे पास खड़ा धनिया उस समय नहीं था। थोड़ा सा पानी डाल के इसका मसाला रेडी कर लेंगे कुछ इस तरीके से और इस मसाले को भी उसी हरे मटर के पेस्ट में ऐड कर देंगे। तो उसके साथ ही मैंने थोड़ा सा पानी डाला और इसमें डाला हल्दी पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर। वैसे इस मसाले में लाल मिर्च का पाउडर नहीं जाता है, मगर मैंने डाला है। अब ये जो हमारा बेसिक मसाला है रेडी है, पर इसमें एक चीज़ की कमी हुआ है लहसुन का पेस्ट, वो मैं बाद में ऐड करूँगी। तो मसाले को एक साइड में करके रख देते हैं और मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। इसमें डाला मैंने उड़द दाल की बड़ियाँ। आपके पास कोई भी बड़ी हो ना, आप उसको यूज़ कर सकते हैं। इस मटर के निमोने में बड़ियों से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आपके पास है बड़ी तो यूज़ कर लीजिए, नहीं है तो भी आप बिना बड़ी का यूज़ के भी बना सकते हैं। और इसमें मैंने डाला दो मीडियम साइज़ के पहले से बॉयल्ड आलू। मेरे पास बॉयल्ड आलू पड़े थे तो मैंने उसी आलू का यूज़ किया। आपके पास अगर कच्चे आलू हैं तो आप उनको भी कट करके ऐसे फ्राई कर सकते हैं। तो तीन से चार मिनट के लिए मैंने आलूओं को फ्राई कर लिया है और इसे एक प्लेट में निकाल के रख देते हैं। उसी बाकी बचे हुए तेल में मैंने तड़का लगाया जीरा का और जो आधा प्याज था ना, मैंने इसमें डाल दिया और प्याज को हल्का सा नाइस पिंक कलर में आने तक फ्राई कर लेंगे। इसके बाद मैंने इसमें डाला लहसुन का पेस्ट और ये जो बेसिक मसाला हम लोगों ने रेडी किया था वो डाल दिया। थोड़ा सा पानी डाला।
डालेंगे नमक आपके स्वाद अनुसार और सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए चला लेंगे और साथ ही साथ आप मेरी रेसिपी को कहाँ से वॉच कर रहे हैं ये कमेंट करके बताना ना भूलें।
तो मसाले को कवर करके
अच्छी तरीके से भून लेंगे। तब तक भूनना है जब तक कि मटर का कच्चापन खत्म ना हो जाए, मसाले तेल छोड़ना ना स्टार्ट कर दे। तो इनकी भुनाई में जो टाइम लगता है वो है आठ से नौ मिनट। इसके बाद मैंने इसमें डाला दो स्मॉल साइज़ के टमाटर जिनको मैंने रफली चॉप करके डाल दिया है। इसके साथ ही साथ इसमें जाएगा आधा चम्मच आमचूर का पाउडर और जो बचे हुए हरे मटर के दाने थे वो मैं इसमें डाल देती हूँ। अब इनको अच्छे से मिक्स करते हुए चला लीजिए। फिर से मसालों को दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे कुक करेंगे ताकि टमाटर जो है वो बहुत अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। तो टमाटर जो है बहुत अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें जाएगा पहले से फ्राइड की हुई बड़ियाँ जो हम लोगों ने पहले ही फ्राई कर लिए वो इसमें डालेंगे। इसमें डालेंगे आलू जो हम लोगों ने फ्राई करके रखा हुआ है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए चला लीजिए। इसके बाद इसमें डालेंगे पानी। तो पानी जाएगा आवश्यकता अनुसार, यानी आप ग्रेवी कैसी पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग पानी इसमें ऐड कीजिए। कवर करके सात से आठ मिनट के लिए इन्हें कुक करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो मगर इस ग्रेवी की जो खासियत वो है कि हल्का सा जब ठंडा होता है तो ये थोड़ी सी गाढ़ी हो जाती है, तो स्टार्टिंग में थोड़ा सा पहले ही पानी ऐड कर दीजिए। तो हमारी जो ग्रेवी का बहुत ही शानदार कलर आया हुआ है, टेस्ट तो बहुत ही अच्छा आ रहा है। गैस की फ्लेम को बंद करेंगे, डालेंगे हरी धनिया की पत्ती और साथ ही साथ आप सभी को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ये कमेंट करके बताना ना भूलें। रेसिपी पसंद आए तो लाइक का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। तो हमारे जो हरे मटर का निमोना है तैयार है गर्मा गर्म स्टीम्ड राइस के साथ या तवा चपाती के साथ सर्व करने के लिए। Thank you.